Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो पैन कार्ड से हम लोग जीएसटी का डिटेल किस तरीके से निकाल सकते हैं उसके ऊपर है। अगर कोई कंपनी का पैन कार्ड है आपके पास और GST Number नहीं है तो पैन कार्ड से भी आप उस कंपनी का पूरा नाम निकाल सकते हो। उसी के ऊपर ये वीडियो है, छोटा सा वीडियो है दोस्तों। अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। यहाँ पे देखिए, मैंने गूगल क्रोम में know your GST number type किया हुआ है, नो your GST number. तो यहाँ पे सिर्फ आपको know your GST number type करना है और उसके बाद में आपको इसको एंटर कर देना है। आप जैसे इसको एंटर करोगे तो एक वेबसाइट आएगी G S T dot government dot in, इस पर आपको जाना है। इस पर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको सर्च टैक्स पेयर का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर यहाँ पे देखिए, समझ लीजिए यहाँ पे सर्च बाय GST Number लिखा है और यहाँ पे लिखा है सर्च बाय पैन लिखा है। अभी आपके पास PAN Number ही है कोई पार्टी का और GST Number नहीं है। अगर GST Number है तो यहाँ पे डायरेक्ट आप डाल के उसको सर्च कर सकते हो तो वो कंपनी का नाम आ जाता है। बट अभी समझ लीजिए आपके पास सिर्फ PAN Number है तो यहाँ पे सर्च बाय पैन में जाओगे तो यहाँ पे देखिए सर्च बाय पैन का ऑप्शन आ जाएगा। अभी हम लोग यहाँ पे एक PAN Number डालते हैं, A I L P V double six zero four N. ये समझ लीजिए आपके पास सिर्फ एक PAN Number अवेलेबल है तो ये PAN Number से वो कंपनी का GST Number आ जाएगा और वो GST Number से कंपनी का नाम दिख जाएगा आपको। तो four seven three nine three seven ये नीचे का ऑप्शन, ये कैप्चा का। अभी यहाँ पे मैंने सर्च किया PAN Number डाल के, तो यहाँ पे देखिए search result search result based on PAN. तो ये पैन पे जो सर्च रिजल्ट आया है वो ये GST Number आया है। तो समझ लीजिए आपके पास GST Number नहीं है, PAN Number ही है। अभी पैन मतलब ये टेन डिजिट्स होते हैं। यहाँ पे आगे का जो टू सेवन है ये महाराष्ट्र का कोड है और हर स्टेट का अलग अलग होता है। तो GST Number में आगे टू अलग कोड आते हैं और यहाँ पीछे भी तीन, एक एक यहाँ पे एक डिजिट होता है और दो अल्फ़ाबेट होते हैं। तो इससे आपका जो है जीएसटी का नंबर निकल गया है। अभी आप ये GST Number पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए फिर से आपको ये मांगेगा, तो आपको ये फिर से डालना पड़ेगा two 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 six one eight. यहाँ पे देखिए जैसे मैंने डाला तो लीगल नेम ऑफ बिजनेस आ गया, ट्रेड नेम आ गया। तो ये ये नाम की कंपनी है। यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है, टैक्स पेयर टाइप रेगुलर दिखा रहा है और इसका एड्रेस भी आ गया है। तो GST Number से तो सब सर्च कर ही लेते हैं। GST Number से सर्च करना है तो यहाँ पे जाओगे आप तो यहाँ पे सर्च बाय जीएसटी में जाओगे तो यहाँ से आप सर्च कर लोगे। बट अगर आपके पास PAN Number है सिर्फ तो वो कैसे करना है वो मैंने इसमें बताया है। अभी यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको यहाँ नीचे इसका शो फाइलिंग टेबल में अगर जाते हो तो ये पार्टी ने कब कब फाइल किया है वो भी आपको दिखेगा। ये कौन से टाइप का वर्क है, कौन से टाइप के ये लोग वर्क करते हैं, इन कौन से एच एस एन कोड इसको लागू होते हैं वो भी दिख जाएगा। और बहुत सारी आप इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो यहाँ से कोई भी कंपनी की। अभी यहाँ पे देखिए शो फाइलिंग टेबल में अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए इन्होंने कब कब रिटर्न फाइल किया है वो दिखा रहा है आपको। नाइनटीन फोर का यहाँ पे इन्होंने G S T R three B का दिखा रहा है, यहाँ पे G S T R one का दिखा रहा है, मार्च का देखिए, फेब का, जैन का, हर चीज़ दिखा रहा है। यहाँ पे फाइल कब कब किया हुआ है, तो यहाँ से आप स्टेटस जान सकते हो। यहाँ पे एनुअल रिटर्न भी कैसे फाइल की है वो भी बता रहा है, और ये G S T R nine C का भी बता रहा है। तो यहाँ पे मेन तो आप G S T R three B और जी एस टी आर कोई कोई पार्टीज़ जो होती है वो मंथली नहीं करती है, वो उन लोगों का क्वार्टरली होता है, तो वो भी आप यहाँ से जान पाओगे। तो सिंपल सा है, ये मैंने इसलिए बनाया था because यहाँ पे देखिए ये जो गवर्नमेंट का वेबसाइट है G S T dot G O V dot in, ये वेबसाइट है। यहाँ पे जाओगे सर्च बाय टैक्स पेयर में, अगर आपके पास GST Number नहीं है, सिर्फ PAN Number है, तो PAN Number से यहाँ से सर्च बाय पैन में जाओगे तो यहाँ से PAN Number डाल के मैंने आपको बताया उसी तरीके से आप कर सकते हो। और अगर आपके पास GST Number है तो सर्च बाय टैक्स पेयर में जाइए और सर्च बाय जीएसटी में जाइए। यहाँ पे डायरेक्ट जीएसटी डाल के हम लोग कर सकते हैं। एक बार मैं फिर से आपको बाय PAN Number डाल के बता देता हूँ कि PAN Number सिर्फ अवेलेबल है तो कैसे करोगे। तो यहाँ पे A I L P V double six zero four N और ये seven zero two two double zero four two four zero four three, ये प्रॉपर डालना होता है। ये देखिए आ गया। अभी इसका GST Number आ गया। अगर आपके पास GST Number है अवेलेबल तो खाली सर्च बाय जीएसटी में जाइए, ये, ये नंबर डालिए तो आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ये जीएसटी पे क्लिक किया मैंने तो फिर से ये पूछेगा आपको, तो double nine four seven zero two search किया और ये कंपनी की डिटेल आ गई। इसी तरीके से आप देख सकते हो, इसका फाइलिंग रिटर्न देख सकते हो, हर चीज़ देख सकते हो। तो इस इसी के ऊपर ये वीडियो था दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूँ आपसे इसी तरीके के किसी और वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching my videos. Bye.